दोस्तों यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे अभी ढेर सारे swing trading stock के बारे में। एंड आज का वीडियो मत मिस करना क्योंकि आज काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक अपने सपोर्ट जोन पे आए हुए हैं, तो उसको हम लोग अभी देखेंगे। एंड uh, आप में से जितने लोगों ने सब्सक्राइब किया चैनल को thank you so much. But आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको कुछ भी प्रॉफिट हो रहा है, सीखने को मिल रहा है, तो ज़रूर से वीडियो में बताएं या अपना फीडबैक दें ताकि मैं भी कुछ और अच्छी चीज़ आपके लिए ला सकूं। और दोस्तों आज जैसा कि आप देख रहे होगे तो वीडियोज़ में कहीं ना कहीं अभी मेरे वीडियोज़ में व्यूज़ उतने आते नहीं हैं, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं आप लोगों का थोड़ा सपोर्ट चाहिए वहाँ पे। जब आप लोग लाइक करोगे तो भी चीज़ें आगे प्रमोट होती हैं। एंड बाकी दोस्तों जो लोग नए हैं उनसे ज़रूर आप हमारे चैनल को एक बार विज़िट करें और यहाँ प्लेलिस्ट में जाके आप यहाँ पे वीडियोस ज़रूर देखें। काफ़ी जेन्युइन कंटेंट है। एंड अगर आपको सीखना है तो थोड़ा टाइम देना ही पड़ेगा। मैंने जनरली नोटिस किया कि लोग शॉर्टकट चाहते हैं sharemarket में, ऐसा नहीं है, आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको भी वीडियोस देखनी पड़ेंगी, चाहे दस मिनट की हो पंद्रह मिनट की हो, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। बिना पेशेंस के कुछ भी नहीं होगा। बाकी जैसा आपको सही लगे दोस्तों, एंड अगर अच्छा लगता है कंटेंट तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। एंड यहाँ पे भी कुछ हम लोग स्टॉक के बारे में बात करेंगे। अब सबसे पहले तो मैं आपको कल आप देखोगे तो मैंने आपको ये छः स्टॉक दिए थे। एंड आज मार्केट इतना गिरा हुआ था, आ, मतलब काफ़ी काफ़ी सारे स्टॉक्स में आपको देखोगे तो आपको पैनिक दिखाई दे रही थी, बट स्टिल हमारे स्टॉक्स में आप देखो तो एक तेज़ी रही है, ठीक है। एंड ये एन आई ए सी एल हो गया आपका and ji I C R E, तो ये सारे स्टॉक्स आपके साथ में डिस्कस किए गए थे। तो इस तरीके से दोस्तों आप देखोगे चंबल फर्टिलाइज़र, काफ़ी सारे स्टॉक हम लोगों ने डिस्कस किए थे यहाँ पे, ठीक है। तो अभी अब आज के जो स्टॉक हैं उनको भी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आप देखोगे तो इस तरीके से हमारी लिस्ट है। एंड अगेन यहाँ पे आप सबसे पहले महिंद्रा एंड महिंद्रा को दिखाऊंगा। तो आप देखो महिंद्रा एंड महिंद्रा में मैंने क्या आपको बताया था, ये एक डाउन ट्रेंड था। जब यहाँ पे ये इस तरीके से सपोर्ट ले रहा था तब मैंने इस ब्रेकआउट पे आपको ट्रेड दिया था। एंड आप देखोगे तो टारगेट यहीं तक के हम लोगों ने प्लान किए थे। तो यहाँ से ऑलमोस्ट जो है दोस्तों पाँच परसेंट के रिटर्न है, जो कि मेरे हिसाब से वन आवर टाइम फ्रेम में बहुत अच्छे रिटर्न्स होते हैं। एंड अगेन आप देखोगे तो फिर से एक मौका है, यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे गिरा है एंड यहाँ पे एक कंसोलिडेशन हो रहा है मूविंग एवरेज के पास में। अगर ये ऊपर निकल जाता है, जब भी ये रेंज ब्रेकआउट होती है तो दोस्तों आपको फिर अगेन ये नया हाई लगाता हुआ दिखाई देगा। एंड यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या है जिसकी वजह से मैंने स्टॉक सेलेक्ट किया है, क्योंकि मेरा दोस्तों एम है आपको प्राइस एक्शन सिखाना, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो इस तरीके से ये इस तरीके से आप देखोगे तो यहाँ पे नए नए हाई लगते जा रहे हैं, बट आरएसआई में यहाँ पे लोअर, यहाँ पे आप देखोगे आरएसआई धीरे धीरे डाउन होता जा रहा है। तो ये क्या हमें दिखाता है दोस्तों, इसको बोलते हैं आरएसआई डाइवर्जेंस। तो ये एक बियरिश डाइवर्जेंस है एंड ऐसे में दोस्तों प्राइस एक अच्छा खासा करेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे जब भी आप ट्रेड लोगे, अगर ये ब्रेक होता है ऊपर साइड में तो आप थोड़ा सा जो है आपको स्टॉप लॉस अच्छे से फॉलो करने पड़ेंगे एंड अगर ये नीचे गिरता है तो एक अच्छा करेक्शन आ सकता है, ठीक है। ऐसा हमें इसको देख के पता चला, बट हम पहले से ही कुछ नहीं सोच लेंगे कि नहीं गिर ही जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। अब दोस्तों बात आगे कर लेते हैं सी डी एस एल की। तो सी डी एस एल देखोगे आप काफ़ी लंबा समय से एक रनअप में था एंड काफ़ी लंबे टाइम से आप देखोगे तो वन आवर में ये आया ही नहीं था, ठीक है दोस्तों। एंड आप देखोगे नवंबर के बाद से ये आज जाके काफ़ी दिनों बाद यहाँ पे आया, उसके बाद में कहीं ना कहीं अब यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिव लग रहा है। एंड यहाँ पे आप देखोगे तो एक सपोर्ट काइंड ऑफ क्रिएट कर चुका है ये स्टॉक एंड 1860 के ऊपर यहाँ से इसके ऊपर निकलते ही आपको एक अच्छा मूव आता हुआ दिखाई देगा। तो ये एक अच्छी जगह है आप लोगों के लिए एंड यहाँ पे आप स्टॉप लॉसेस रख सकते हो, बट स्टॉप लॉसेस स्ट्रिक्ट रखना क्योंकि हम लोग वन आवर टाइम फ्रेम में काम कर रहे हैं। एंड आगे देख लो विप्रो, विप्रो में भी काफ़ी अच्छे से स्टॉक निकल चुका है एंड विप्रो में भी आप देखोगे तो किस तरीके से ऑपरेटर में यहाँ पे ट्रैप किया है आप लोगों को। यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट होने के बाद में कई लोग यहाँ घुसे होंगे एंड यहाँ से गिर गए। बट अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो ज़रूर आपको पता होगा कि ऐसे ब्रेकआउट को कैसे डील किया जाता है। अगर देखोगे आप तो five minute time fifteen minute time frame में मैं आपको दिखाऊंगा, तब आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि आखिर ये ब्रेकआउट फेल क्यों हुआ। तो आप देखोगे दोस्तों, ये देखो आप, जब यहाँ पे ये टाइम स्पेंड कर रहा था तो यहाँ पे जब ये ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे आप देखोगे तो मूविंग एवरेज से ये काफ़ी डिस्टेंस में था, इसी वजह से दोस्तों यहाँ पे ये ब्रेकआउट फेल हुआ है। एंड जिन्होंने इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखा है वो ज़रूर से यहाँ ट्रैप हो गए, ठीक है। और उसके बाद में आप देखोगे तो प्राइस गिरा, उसके बाद एक पुल बैक लेके फिर गिरा। बट अब अब यहाँ पे जब ये आ गया है ना, तो अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों के लिए एक अच्छा लेवल दिखाई दे रहा है, इसलिए मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ। आप देखोगे तो अभी थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पे इसके पास में आ चुका है एंड ये एक इसका इंपॉर्टेंट लेवल है, लेट मी मार्केट। तो इधर पे आप देखोगे तो ये एक अच्छा यहाँ पे सपोर्ट जोन भी है, तो यहाँ पे कहीं आपको विप्रो मिलता है एंड कोई अच्छी यहाँ पे एक्टिविटी दिखाई देती है, कोई इनगल्फिंग कैंडल हो गया या ठीक है, तो यहाँ पे आप एक अपनी कुछ क्वांटिटी ले सकते हो एंड ये जगह मुझे सही लग रही है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है ये लेवल भी थोड़ा सा ब्रेक हो एंड अगेन अगर ये उसके ऊपर आ जाएगा तो आपको यहाँ पे इसको भी देखना चाहिए, ठीक है। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा, ठीक है, क्योंकि जब यहाँ पे ये लेवल ब्रेक होगा तो बहुत सारे लोग यहाँ पे शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे और यहीं से मार्केट रिवर्स हो सकता है, ठीक है। एटलीस्ट यहाँ तक हमें आने को देख सकते हैं हम, ठीक है। एंड अब आगे बात कर लेते हैं एक्सिस बैंक की। तो एक्सिस बैंक में भी आप देखोगे वन आवर टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पे आप देखो कुछ इस टाइप से अभी वन आवर में ये एक स्ट्रक्चर हमें दिखाई दे रहा है। एंड इस तरीके से आप देखोगे तो यहाँ पे एक सपोर्ट जोन भी है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पे ये लेवल ब्रेक होते ही हमें ऊपर तक के टारगेट प्लान करने चाहिए, ठीक है। तो इसको भी ज़रूर से अपने रडार में रखना। एंड आगे बात कर लेते हैं H D F C bank की। तो H D F C bank में भी आप देखोगे तो एक अच्छी खासी यहाँ पे करेक्शन आई है। एंड मेरे हिसाब से ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इसको अभी हम लोग इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहे हैं, एक बार थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में चलो तो वहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। तो आप लोगों को देखो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से यहाँ पे एक सपोर्ट है three two hundred E M A का थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में, ठीक है। तो दोस्तों ई एम ए में क्या होता है ना, जैसे मान लो कि इस तरीके से ये ई एम ए चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे प्राइस क्या होता है, एक बार ऐसे बाउंस करता है, बाउंस करता है, बाउंस करता है, बाउंस करता है एंड एक बार फिर यहाँ नीचे आता है। तो अगर आप हर बार ई एम ए में पकड़ोगे स्टॉक को तो आपका, आप देखोगे तो आपका तीन से पाँच में से तीन बार आपके स्टॉक सही होंगे आपका, ठीक है, ट्रेड जो है आपका, एंड एक बार आपका एस एल हिट होगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे भी वही स्ट्रेटजी है हमारी कि यहाँ पे अगर ये बाउंस आता है तो अगेन बढ़िया है, बट और यहाँ पे स्टॉप लॉसेज हमारे रहेंगे। तो इस तरीके से आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, तभी आप एक अच्छे ट्रेडर बन पाओगे, ठीक है। और विप्रो को मेरे हिसाब से एक अच्छा लेवल है, सॉरी एच डी एफ सी मेरे हिसाब से एक अच्छा लेवल है, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से ये ऊपर था एंड यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट दिया है। एंड अभी धीरे धीरे आप देखोगे बैंक निफ्टी सब अपने सपोर्ट्स में है और यहाँ पे ये स्टॉक भी अपने सपोर्ट पे है। तो यहाँ से अगर एक रनअप आता है तो अच्छा रनअप आ जाएगा, क्योंकि दो तीन दिन से मार्केट में एक निगेटिव माहौल बना हुआ है, अच्छे अच्छे लोगों ने अपनी पोजीशन कट करी है, तो कहीं ना कहीं यहाँ से एक उछाल आ सकता है। तो इन सब लेवल्स का ध्यान रखना है। एंड लास्ट में दोस्तों मैंने अडानी को लेकर आपको बताया था, एक सेपरेट वीडियो बनाया था अडानी से रिलेटेड, और कहा भी था कि ये अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो एक अच्छा यहाँ पे मोमेंटम आ सकता है। इतना कॉन्फिडेंटली क्यों थे हम लोग, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे मूविंग एवरेज का बिहेवियर, ये सारी चीज़ें हमने दोस्तों आपको अपने वीडियोज़ में बताई हुई है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो एक ब्रेकआउट हुआ एंड उसके बाद में यहाँ पे एक रिटेस्ट हुआ। आप एंट्री यहाँ पे भी ले सकते हो, क्योंकि क्यों यहाँ ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ मूविंग एवरेज के पास में है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस रहता है, ठीक है। अदरवाइज मैं आपको भी बोलता कि यहाँ से रिटेस्ट होने पर ही लो, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे तो इस तरीके से थोड़ा ऊपर गया, एक डीप रिटेस्ट यहाँ लिया एंड अगेन मूविंग एवरेज के पास से ये ऊपर चला गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे सीधे पूरा टारगेट ही हिट हो गया है ना। तो इस तरीके से दोस्तों आपको प्लानिंग करनी है, कैसे टाइम फ्रेम में, कौन से टाइम फ्रेम में कितने टारगेट रखने हैं, क्या स्टॉप लॉसेज, ये सारी चीज़ें आपको करनी है। और दोस्तों मार्केट में पैसा कमाना काफ़ी ईजी है, अगर आप बिलीव करते हो तो बहुत ही सिंपल सेटअप से ही लोग कमा लेते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा उसमें खुरपेच करने की भी ज़रूरत नहीं है। एंड आई होप कि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, एंड uh, मिला है तो ज़रूर से लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना।